जय श्री कृष्णा, राधे राधे। दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया से ही होंगे। ए फोर सीट ले लेनी है और देखिए डबल फोल्ड कर लेना है और फिर दूसरी बार इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेना है और खुली वाली साइड में कम से कम दो इंच की हमने जगह छोड़ देनी है। पेपर को बंद वाली साइड से एक एक इंच की दूरी से हमने काट लेना है। होम डेकोरेशन के लिए मैं आपको चार डी I Y बनाकर बताऊंगी, वो भी पेपर से। क्रिसमस डेकोरेशन के लिए ये बहुत ही बढ़िया डी I Y है। पेपर को काटने के बाद हमने क्या करना है कि देखिए इस तरीके से खोल लेना है। अब देखिए दो सेंटीमीटर जो हमने छोड़ा था उसका हाफ कर लेना है इस तरीके से दोनों साइड से और फिर फेविकोल लगा लेना है। फेविकोल हमने एक साइड में ही लगाना है और देखिए फेविकोल लगाने के बाद हमने क्या करना है कि दूसरे हिस्से को इस तरीके से पकड़ना है और फिर इन दोनों को आपस में चिपका देना है। चिपकाने के बाद हमने दो स्ट्रिप काट लेनी है, देखिए इस तरीके से। दो स्ट्रिप काटने के बाद ये इस तरीके से दिखेगा। अब हमने क्या करना है कि देखिए यहाँ पे फेविकोल लगा लेना है और फिर इस तरीके से हमने इसको अच्छे से खोल लेना है और देखिए खोलने के बाद हमने इसको इस तरीके से चिपका देना है। चिपकाने के बाद इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है, देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। तो ये अच्छा सा बॉल हैंगिंग बनकर तैयार हो जाएगा। इसको हमने अच्छा सा राउंड शेप दे देना है। तो देखिए इस तरह से हमारा बॉल हैंगिंग बनकर तैयार है। ये देखिए कितना ही सुंदर लग रहा है। अब हमने क्या करना है कि कोई भी कलर का पेपर ले लेना है और इस तरीके से उसको फोल्ड कर लेना है। जहाँ पर मैं पेपर को निशान लगा रही हूँ आपने क्या करना है कि वहाँ से कट कर लेना है। आप भी पेपर को काटने से पहले निशान लगा लें, इससे क्या होगा कि पेपर अच्छे से कटेगा। तो देखिए मैं आपको पेपर को कट करके भी दिखा रही हूँ। देखिए एक साइड से तो पेपर को काट लिया है, दूसरी साइड से हमने इसको पूरा काट लेना है, देखिए इस तरीके से। अब हमने क्या करना है कि साइड साइड से भी इसको थोड़ा सा कट कर लेना है ताकि ये अच्छे से बनकर तैयार हो। तो देखिए अब हमने क्या करना है कि ये जो चार कोने हैं इनको आपस में इस तरीके से चिपका देना है। तो इस तरह से हमारा वो बनकर तैयार है। तो आप इस तरीके से घर में बड़ी आसानी से पेपर का वो बनाकर तैयार कर सकते हो। अब हमने इसको फेविकोल लगाकर चिपका लेना है। अब देखिए इसके ऊपर एक छोटा सा बीट्स लगा देना है ताकि ये देखने में अच्छा लगे। तो देखिए इस तरीके से हमारा बहुत ही सुंदर बॉल हैंगिंग बनकर तैयार है। इसे हैंग करने के लिए आप इसे पीछे वाली साइड में डबल साइडेड टेप भी लगा सकते हो, लेकिन मैं आपको इसको हैंग करने के लिए धागा भी डालकर बता रही हूँ। इसे हैंग करने के लिए आपने यहाँ पे धागा बांध देना है, तो आप इसे बड़े आसान तरीके से हैंग कर सकते हो।
अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। दूसरा डी I Y बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है ग्रीन पेपर। मेरे पास इसी तरह का ग्रीन पेपर था तो मैंने इसी को ले लिया है। आप यहाँ पे पूरा ग्रीन पेपर ले सकते हो जो दोनों साइड से ग्रीन हो। इस तरह से आपने पेपर को काट कर ले लेना है। मैंने यहाँ पे बारह बारह सेंटीमीटर का काटा है। आप यहाँ पे जितना बड़ा बनाना चाहें उतना बड़ा पेपर का साइज काट के ले सकते हो। अब देखिए हमने नीचे वाली साइड से एक एक सेंटीमीटर छोड़ देना है और फिर एक एक सेंटीमीटर के हमने इस तरीके से ऊपर से इसको कट कर लेना है। अगर पेपर दोनों साइड से ग्रीन है तो सही रहेगा, लेकिन मेरे पास इसी तरह का पेपर था तो मैंने इसी को यूज़ कर लिया। अब कट करने के बाद हमने क्या करना है कि इस तरीके से इसको खोल लेना है। एक आइसक्रीम स्टिक ले लेनी है। अगर आपके पास आइसक्रीम स्टिक नहीं है तो आप यहाँ पे कोई भी स्टिक ले सकते हो। और देखिए हमने इस तरीके से इसको चिपका देना है और ये जो पेपर हमने कट किए हुआ है इस तरीके से हमने चिपकाते जाना है। मैं इसे चिपकाने के आपको दो तरीके बताऊंगी, जो आपको अच्छा लगे आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो पहला तरीका तो ये हो गया कि आप इसे इस तरीके से चिपका सकते हो। ये हम ट्री बनाकर तैयार कर रहे हैं। देखिए पहला तरीका तो इसे चिपकाने का ये हो गया। दूसरा तरीका ये है कि आपने क्या करना है कि पहले एक साइड से आपने इस तरीके से इसको चिपका लेना है पूरा ऊपर तक। एक साइड से चिपकाने के बाद हमने क्या करना है कि दूसरी साइड से भी इसी तरीके से इसको चिपका लेना है। तो मैंने आपको ये दो तरीके बताए, आपको दोनों में से जो भी आसान लगे आप उस तरीके से इसे चिपका कर तैयार कर सकते हो। अब इसे डेकोरेट करने के लिए आपने क्या करना है कि इस तरह के बीड्स ले लेने हैं। अगर आपके पास इस तरह के बीड्स नहीं है तो आपने क्या करना है कि पेपर के राउंड शेप में इस तरह के छोटे छोटे पीस काट लेने हैं और फिर देखिए इस तरीके से हमने इसके ऊपर इनको चिपका देना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब एक पेपर का पीस ले लेना है और इसको तीन बार इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और देखिए इसको इस तरीके से काट लेना है। इस तरह ये हमारा स्टार बनकर तैयार है। स्टार को हमने ट्री के ऊपर वाली साइड में इस तरीके से चिपका देना है और फिर एक मोती ऊपर लगा देना है ताकि ये देखने में अच्छा लगे। तो देखिए इस तरह से हमारा क्रिसमस ट्री बनकर तैयार है। जिस पेपर का मैंने यूज़ किया है ये बहुत ही ज़्यादा पतला है तो ट्री खड़ा नहीं हो पाएगा, इसलिए क्या करना है कि एक मोटा सा कार्डबोर्ड का स्ट्रिप काट लेना है, अच्छे से फेविकोल लगा लेना है और इस तरीके से हमने ट्री को इसके ऊपर चिपका देना है। अगर आपका पेपर मोटा है तो आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए इस तरीके से हमारा क्रिसमस ट्री बनकर तैयार है। चलिए देख लेते हैं कि अगला डी I Y हमने कैसे बनाकर तैयार करना है। मैंने यहाँ पे दस दस सेंटीमीटर के चार पीस ले लिए हैं। अब हमने पेपर को एक बार फोल्ड कर लेना है और बंद वाली साइड में एक सेंटीमीटर की जगह छोड़ के इस तरीके से हमने एक एक सेंटीमीटर के मार्क लगा लेने हैं और फिर इनको कट कर लेना है।
आप इसे बिना मार्क लगाए भी काट सकते हो, लेकिन मार्क लगाने से क्या होगा कि पेपर अच्छे तरीके से कटेगा, बिल्कुल भी आगे पीछे नहीं जाएगा। अब देखिए पेपर को मैंने कट कर लिया है। अब इस तरीके से हमने पेपर को खोल लेना है। अब हमने इनको जोड़ना शुरू करना है। इसके लिए हमने क्या करना है कि दोनों साइड से एक एक स्ट्रिप लेनी है और आपस में इनको इस तरीके से जोड़ देना है और फिर दोनों साइड से एक एक स्ट्रिप छोड़नी है और फिर इस तरीके से हमने इनको जोड़ते जाना है। यानी कि दोनों साइड से एक एक स्ट्रिप छोड़नी है और एक एक जोड़नी है। इस तरीके से हमने इसको जोड़ के पूरा कर लेना है। तो देखिए मैंने सभी स्ट्रिप को एक साइड से चिपका दिया है। अब ये जो स्ट्रिप बच गई है हमने क्या करना है कि इनको इस तरीके से पीछे वाली साइड में अच्छे से चिपका देना है। तो इस तरह से हमारा एक फ्लावर सा बनकर तैयार हो जाएगा। बाकी के जो तीन पीस है उनको भी इसी तरीके से चिपका कर तैयार कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमारा फ्लावर बनकर तैयार है, जो कितना ही अच्छा लग रहा है। तो देखिए इस तरह से मैंने बाकी के तीन पीसों को भी तैयार कर लिया है। तो इस तरह से हमारे चार फ्लावर बनकर तैयार है। अब हमने क्या करना है कि इस तरीके से इनको आपस में जोड़ देना है। जिस तरह से इन दोनों को चिपकाया है उसी तरह से इन दोनों को भी आपस में चिपका लेना है। फिर इन चारों को इस तरीके से पकड़ना है और फेविकोल से चिपका देना है। मैंने इसे रेड कलर में बनाया है, आपको जो कलर पसंद हो आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो देखिए इस तरह से हमारा बहुत ही सुंदर सा डी I बनकर तैयार है। अब इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब मैंने यहाँ पे डबल फोल्ड पेपर ले लिया है, उसको फिर से एक बार फोल्ड करना है और फिर इस तरीके से कट कर लेना है। पेपर की लंबाई चौड़ाई आप अपनी मर्जी से ले सकते हो। तो देखिए मैंने पेपर को इस तरीके से काट लिया है। अब हमने इसको खोलना है और इसके अंदर एक धागा डाल लेना है, ये देखिए इस तरीके से, और इसको फोल्ड कर लेना है और फिर हमने धागे को अच्छे से गांठ लगा लेनी है। आप कहाँ कहाँ और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ और देश के किस किस कोने में देखी जाती है। तो देखिए इस तरह से हमारा ये पेपर का लटकन बनकर तैयार है। अब हमने क्या करना है कि इसको इस तरीके से बांध देना है। जिस तरीके से हमने इसको नीचे से बांधा है उसी तरीके से हमने इसे हैंग करने के लिए ऊपर से भी धागा बांध देना है। देखिए यहाँ पे सुई धागा ले लेना है और हैंग करने के लिए इसे ऊपर से भी अच्छे तरीके से बांध देना है। तो देखिए हमारा बहुत ही सुंदर डी I Y बनकर तैयार है। ये देखिए हैंग करने के बाद कितना ही सुंदर लग रहा है। आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। चलिए देख लेते हैं अगला डी I Y हमने कैसे बनाना है। मैंने यहाँ पे दस सेंटीमीटर का पेपर ले लिया है। पेपर को इस तरीके से जिग जैग कर लेना है। मैंने इस डी I Y को बनाने के लिए दो कलर में पेपर का यूज़ किया है। अब देखिए पेपर को हमने इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और फिर फेविकोल से चिपका देना है।
आप सिर्फ पेपर से भी अपने घर को बहुत अच्छे तरीके से सजा सकते हो। तो देखिए इस तरह से हमारा फ्लावर बनकर तैयार है। तो देखिए इस तरह से मैंने ढेर सारे फ्लावर बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इस तरह का कार्डबोर्ड ले लेना है और उसको पेपर से अच्छे से कवर कर लेना है। और ये जो हमने फ्लावर बना के रखे हैं इस तरीके से हमने इनको चिपकाते जाना है। मैंने बॉल हैंगिंग को कलरफुल बनाने के लिए दो कलर का यूज़ किया है, आप इसे एक कलर में भी बना सकते हो। तो बस इसी तरीके से हमने इसको चिपकाते जाना है। ये देखिए मैंने इसे दो कलर में बनाया है, तो ये देखने में कितना ही सुंदर लग रहा है। मैंने आपको घर को सजाने के लिए चार तरह के डी I Y बनाकर बताए। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको सबसे अच्छा कौन सा लगा। घर डेकोरेट करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम बाहर से महंगे महंगे डेकोर आइटम खरीद के लेके आए। हम सिर्फ पेपर से भी अपने घर को बहुत अच्छे तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। तो देखिए हमारा बहुत ही सुंदर बॉल हैंगिंग बनकर तैयार है। अब हमने हैंग करने के लिए क्या करना है कि इसको पीछे वाली साइड में धागा चिपका देना है। तो अब हमारा बहुत ही सुंदर सा बॉल हैंगिंग बनकर तैयार है। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.